आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ केरवे के साग की रेसिपी। ये बहुत ही ज़्यादा विटामिन्स मिलते हैं, बहुत ही ज़्यादा फाइबर और हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए इसे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर केरुए का साग लिए हैं। इसके डंठी जो है थोड़े टाइट होते हैं तो डंठियों को अलग करना है और इसकी जो पत्तियाँ हैं इसे तोड़कर हमें अलग कर देना है। तो सारे पत्ती यहाँ पर हम इस तरीके से तोड़ लिए हैं। तो तो सबसे पहले पत्तियों को तोड़कर इकट्ठा करना है, फिर एक बड़ा सा परात लेना है और इसे तीन से चार पानी अच्छे तरीके से धो लेना है। जैसे कि धूल वूल आता है तो इसे अच्छे से ध्यान से धोना है। फिर यहाँ पर धोने के बाद थोड़े थोड़े इस तरीके से साग लेने हैं और इसे बारीकी से हमें कटिंग कर लेना है। इस तरीके से बारीक हमें कटिंग कर लेना है। तो सारे साग को इस तरीके से हमने कटिंग कर लिए हैं। तो साग में आलू भी डालेंगे, इससे टेस्ट और ज़्यादा आता है। तो बस यहाँ पर आलू लेना है और इसे छोटे छोटे पीस में इस तरीके से कटिंग कर लेना है। फिर हमें एक कढ़ाई लेना है, सरसों का तेल डालेंगे, तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर हमें आलू को सबसे पहले फ्राई कर लेना है। तो थोड़ा सा इसमें हल्दी और थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे, जिससे कि इसका फ्लेवर अंदर तक चला जाए और खाने में टेस्ट भी होगा। तो आलू फ्राई हो गया है। अब हम बचे हुए तेल में से चार लाल मिर्च ऐड कर देंगे, आधा टीस्पून इसमें साबुत जीरा डालेंगे। अच्छे से भुनने के बाद यहाँ पर साग इसे डाल देते हैं कढ़ाई में। अब इसे अच्छे तरीके से हमें अच्छे तरीके से चारों तरफ से चलाना है, जिससे कि नीचे पकड़ने ना पाए। तो साग पहले इस तरीके से गला लेना है। तो अच्छे से जब गल जाए तो इसमें फ्राई किया हुआ आलू और स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे सात मिनट के लिए ऐसे ढककर पकने देते हैं। तो सात मिनट हो गए हैं। तो इस सात मिनट में बहुत ही अच्छे से ये केरवे के साग की रेसिपी बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करते हैं, गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे सर्व कर लेते हैं। तो केरवे के साग की रेसिपी बहुत ही टेस्टी होता है और ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा और इसमें आलू डालना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज की रेसिपी यदि आप सबको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।